हम डिसकस करेंगे वोल्टेज के बारे में वोल्टेज ही का दूसरा नाम होता है Electric Potential Difference और ये वोल्टेज होती क्या है वोल्टेज Electrons को पुश करती है उनको धक्का लगाती है कि वो मूव करें और इसकी वज़ास से किसी भी circuit के अंदर current flow करना शुरू हो जाता है तो electrons की movement या electrons का flow क्या है? Current है तो current किसी जगा पे कब flow करता है? जब उसको voltage मिलती है यानि वहाँ पे electric potential का difference होता है जैसे ये देखिए इस bulb को on होने के लिए current की जरूरत है तो ये bulb वाइर के साथ जुड़ा हुआ तो है इस वक्त और इस वाइर के अंदर electrons भी हैं लेकिन वो electrons move नहीं कर रहे इन electrons को move करवाने के लिए यहाँ पर मैंने यहाँ पर battery लगा दी तो ये battery क्या करती है? ये battery इस bulb को voltage प्रोवाइड करती है यानि इस circuit को voltage प्रोवाइड करती है और उसकी वजह से इस वाइर के अंदर के जो electrons जो पहले move नहीं कर पा रहे थे रुके हुए थो अपनी जगा पे वो move करना शुरू कर देते हैं यहाँ से और जाकर bulb को on कर देते हैं तो देखिए जब यहाँ पर voltage नहीं थी बैटरी नहीं थी तो यह bulb off था लेकिन जैसे ही आपने voltage प्रोवाइड की बैटरी की help से तो voltage ने क्या किया voltage ने इन इलेक्टरॉन्स को push किया और यहाँ पे current flow करवा के bulb को on करवा दिया तो हम देखते हैं चलिए कि यह voltage किस तरह से इस bulb को on कर रही है देखिए जब यहाँ पर बैटरी नहीं थी तो यह इलेक्टरॉन्स अपनी जगा पे थे लेकिन इस wire के अंदर थे ठीक है लेकिन मैं यहाँ पे इनको बना रही है लेकिन जब यह बैटरी यहाँ पर आई तो इस negative charge ने इन इलेक्टरॉन्स को उपर ताक्त लगाई और इनको दूर धगेला जिसकी वज़ा से इन इलेक्टरॉन्स के पास अब यह ability है कि यहाँ से move करके आगे की तरफ जा सकते हैं यहाँ से move करना शुरू करते हैं जाते जाते इस तरफ बल्ब के पास चले जाते हैं तो यह जो electron के पास इस वक्त ability आई है इस electron के पास इस position पे जो ability बैटरी की वज़ा से आई है इसको हम कहते हैं electric potential electric for electron और potential का मतलब होता है काम करने की ability तो इस electron के काम करने या move करने की ability को नाम देते हैं हम electric potential का और जब electron इस position पर है तो अब इसका potential क्या है बहुत high है यानि कि यह काम कर सकता ना तो इसके पास potential high हो गया लेकिन जैसे ही यह electron यहाँ पर bulb के पास जाता है तो यह अपनी energy इधर लगा देता है bulb को on करने में लगा देता है और फिर जब यह electron आगे की तरफ को जा रहा है तो अब इसकी energy या इसकी काम करने की ताकत जो है वो कम होती जा रही है और जैसे ही electron इस position पर पहुँचता है तो इस particular position पर पहुँचके electron की काम करने की सलाहियत बिलकुल खतम हो चुकी है दूसरे लफ़ों में हम यह कहते हैं कि यहां पर इसका potential बहुत कम है यह यहां से इस तरफ को वापस नहीं जा सकता इस तरफ नहीं जा सकता तो इसके काम करने की सलाहियत खतम हो गई ना इसलिए हमने यहां पर लिख दिया कि इसका potential कम है तो देखें यहां पर इसी electron का potential high था यहां पर इसी electron का potential low हो गया तो दो different points पे इसका electric potential different है electric potential को क्योंके P से represent करते हैं तो मैंने इसलिए हर जगा पे P use किया है तो हम क्या कहेंगे कि अब electron का दो points पे जो उसका potential में difference है, जो फर्क है potential का, इसको नाम देते हैं हम electric potential difference का, यानि कि ये हमारी वो voltage है, इन दो points का difference, sorry, इन दो points पे electric potential का difference हमारी वो voltage है, जो bulb को on करवा रही है, तो अभी तक हमें ये तो पता चल गया कि voltage क्या होती है, और ये voltage किस तरह से bulb को on करती है, लेकिन अगर हमें ये मालूम करना हो कि voltage किसी जगा पर कितनी है, तो हम कैसे मालूम करेंगे, तो voltage मालूम करने के लिए हम एक particular उसका unit इस्तमाल करें, जैसे हर एक चीज को मापने के लि जैसे voltage यानि electric potential difference को volts में मापा जाता है, इसको कभी volt और कहीं पे volts लिखा होता है, तो आपने confused नहीं हो न, volts, volt ही की जमा है, तो voltage या electric potential difference को मैयर करने के लिए, मापने के लिए जो unit इस्तमाल होता है, वो है volts, जैसे आपको अगर मालूम हो, तो हमारे घरों में जो बिजली हम इस्तमाल करते हैं, वो कितनी volts होती है, 220 volts होती है, अब 220, 220 क्या है, volts तो हमें पता है कि इसका unit है, 220 इसकी मिकदार है, voltage की मिकदार है, जैसे यहाँ पर 3 electrons थे न, अगर 3 के बचाय यहाँ पर 220 electrons होते, 220 electrons होते, negative charges या electrons एक ही बाद, तो चलें क्योंकि हमने पहले negative sign से शोक किया था, इसलिए मैंने फिर से 220 electrons के लिए यह लिख दिया, और इसी तरह से यहाँ पर 220 ही positive charges होते, तो इस battery का electric potential difference कितना होता, 220 volts होता, तो आज हमने डिसकस किया voltage के बारे में,